Hello and welcome to kitchen affairs. आज मैं आपके लिए sindhi fish curry की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स और कम एफर्ट के साथ इस fish curry को आप प्रिपेयर कर सकते हैं और साथ में बहुत ही डिलीशियस होता है खाने में। इसका एक डिफरेंट सा फ्लेवर और अरोमा होता है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं दस रोहू fish के मीडियम साइजेस पीसेस ली हूँ। इसमें हम डालेंगे half teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी, एक टीस्पून नमक। सभी चीज़ों को fish के साथ अच्छे से मिक्स करके 15 मिनट के लिए इसे मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे। नेक्स्ट मैं ली हूँ दो पूरा लहसुन, जो कि अबाउट 40 ग्राम्स लहसुन है। यहाँ पे सारे लहसुन को अच्छे से क्रश करके ले लेंगे। चार मीडियम साइज के टमाटर, जो कि अबाउट 260 ग्राम्स हैं, सारे टमाटर को ब्लेंड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा टमाटर प्योरी रेडी है। नेक्स्ट चार हरी मिर्चों को चॉप करके ले ली हूँ। गैस पे एक पैन चढ़ा के सफिशिएंट सरसों का तेल डालेंगे fish को फ्राई करने जैसा। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा, मछली के पीसेस को एक एक करके डालेंगे। हाई फ्लेम में दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक मछलियों को हमें फ्राई करना है। एक साइड से जब अच्छे से फ्राई होके गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाए, इसे फ्लिप करके दूसरे साइड को भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। यहाँ देखिए अब दोनों तरफ से बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर होके फ्राई हो चुका है। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेम वे में बाकी के सारी मछलियां भी फ्राई कर लेंगे। सारी मछलियां फ्राई होकर रेडी है। अब सेम पैन में डालेंगे पांच टेबलस्पून सरसों का तेल। तेल जब हल्का गर्म हो जाए, क्रश किया हुआ लहसुन सारा डालेंगे। साथ में जो हरी मिर्ची भी हमने चॉप करके रखा था उसे डाल देंगे और हल्का सा ब्राउन कलर लहसुन होने तक इसे फ्राई करेंगे। यहाँ पे लहसुन का कलर चेंज होके हल्का ब्राउन कलर का हो चुका है। अब टमाटर प्योरे जो हमने रखा था उसे डाल देंगे। साथ में एक टीस्पून हल्दी और one and half teaspoon Kashmiri red chilli powder डालेंगे। स्वाद के हिसाब से नमक डाल देंगे। मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम में 10 मिनट के लिए इस मसाला को हम भूनेंगे। मसाला का सारा मॉइस्चर ड्राई होके मसाले में से तेल सेपरेट होने तक हमें इसे भूनना है मीडियम फ्लेम में। कुछ मिनटों तक भून लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं मसाले का कलर टेक्सचर चेंज हो चुका है। मसाला ड्राई होके तेल भी सेपरेट हो चुका है। तो अब इसमें हम दो टेबलस्पून धनिया पाउडर और एक टेबलस्पून कसूरी मेथी डाल के मिक्स कर लेंगे। साथ ही में चार टेबलस्पून पानी डाल देंगे ताकि मसाला जले नहीं और इसे पूरा लो फ्लेम में पंद्रह मिनट के लिए और हमें इसे भूनना है। कवर करके और बीच बीच में चलाते हुए पूरा लो फ्लेम में मसाले को भूनेंगे। पंद्रह मिनट तक मसाले को मैंने अच्छे से भून लिया है। तो यहाँ हमारा मसाला एकदम रेडी है, देख सकते हैं। थोड़ा सा इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम 500 ml पूरा गर्म पानी डालेंगे। साथ ही में हाफ टी स्पून गरम मसाला डालेंगे। मिक्स करेंगे और बॉईल आने देंगे gravy में। तो यहाँ देखिए gravy में बॉईल आ चुका है। तो मछलियाँ जो हमने फ्राई करके रखे थे वो सारा इसमें डालेंगे। हल्के हाथों से थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे और फिर इसे कवर करके पूरा लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद यहाँ देखिए ये पूरा रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और ऊपर से थोड़ा सा चॉप किया हुआ धनिया का पत्ता डालेंगे और हमारा Sindhi style fish curry एकदम रेडी। कवर करके पाँच मिनट का इसे रेस्ट टाइम देंगे और फिर हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही इजी और डिलीशियस सी रेसिपी है, तो ट्राई ज़रूर कीजिए और रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। फिर एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे। Bye bye.